हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। सैनिक स्कूल से शिक्षक भर्ती का नया एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है, जिसमें आपको सैलरी के साथ में फ्री रेजिडेंस फूड भी अवेलेबल होगा। PGT में सैलरी 62,000 पर मंथ रहने वाली है। काउंसलर की जो सैलरी है 42,000 पर मंथ है। 21 से लेकर 40 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं PGT के लिए। लाइब्रेरियन की वैकेंसी है, नर्सिंग सिस्टर की वैकेंसी है, पीटीआई की वैकेंसी है, एलडीसी लोअर डिवीजन क्लर्क की वैकेंसी आई हुई है। तो यहाँ पर जो है आवेदन करने के लिए जो है एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करना है, फिल करना है और दिए गए एड्रेस पर आप लोगों को भेजना होगा अपने सभी डॉक्यूमेंट के साथ में। लास्ट डेट की अगर हम बात करें तो लास्ट डेट जो है 22 अक्टूबर 2024 है। इससे पहले जो है अगर आप इंटरेस्टेड हैं सैनिक स्कूल की भर्ती में शामिल होने के लिए तो समय से पहले जो है आवेदन कर दें। जिन पोस्ट में tenth pass candidate, twelfth pass candidate apply कर सकते हैं तो उनमें देखेंगे कि सैलरी जो है उसमें क्या दी गई है, एज जो है उसमें क्या कही गई है। ठीक है, चलिए ऑफिशियल वेबसाइट पर चलेंगे। सैनिक स्कूल गोपालगंज से वैकेंसी है। फ्रेशर तो अप्लाई करेंगे ही क्योंकि कोई अनुभव नहीं मांगा गया है किसी भी पोस्ट के लिए। सैनिक स्कूल गोपालगंज की ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आए। Ministry of defence government of India के अंतर्गत ये वैकेंसी जारी हुई है। लेटेस्ट न्यूज़ में सबसे ऊपर ही आपको दिखेगा रिक्रूटमेंट ऑफ वेरियस पोस्ट। बस इस पर जो है आप लोग क्लिक कर लें, एप्लीकेशन फॉर्म आपको मिल जाएगा। यहाँ पर click here to download the application form, इस पर क्लिक करके जो है आप एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। Click here to download the notification for various post. तो ये पूरा जो है वैकेंसीज का नोटिफिकेशन है, एक एक करके जो है सारी चीज़ें देख लेंगे। सबसे पहले एलडीसी की देखें, एक वैकेंसी है, कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर है क्योंकि परमानेंट वैकेंसी तो सैनिक स्कूल में आ नहीं रही है, लेकिन सैलरी काफ़ी अच्छी दी जा रही है। एक एलडीसी की आप सैलरी देखें 27,500 है। 18 से 50 साल जो तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं और इसमें जो है रहने की और खाने की सुविधा तो बिल्कुल रहेगी क्योंकि सैनिक स्कूल जो है रेजिडेंशियल स्कूल है। इसमें केवल टेंथ पास मांगा गया है और टाइपिंग स्पीड आपकी होनी चाहिए 40 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में और 35 वर्ड पर मिनट हिंदी में। Computer, M S Word, M S Excel, PowerPoint, Tally, internet, इसकी आपको नॉलेज होनी चाहिए। PTI cum matron female candidate apply कर सकती है, इसमें भी केवल टेंथ मांगी गई है और आपकी जो है इसमें इंग्लिश और हिंदी आपको बोलना आना चाहिए। ठीक है, 32,000 पर मंथ इसमें सैलरी है। 18 से 50 ईयर इसमें भी उम्र कही गई है। नर्सिंग सिस्टर में फीमेल कैंडिडेट की एक वैकेंसी है, अनरिजर्व कैटेगरी की है ये सभी वैकेंसी, तो कोई भी आवेदन कर सकते हैं। नर्सिंग डिग्री या डिप्लोमा आपका होना चाहिए मिनिमम तीन साल तक का, ठीक, कम से कम तीन साल तक का हो। 28,500 इसमें सैलरी रहेगी, 18 से 50 वर्ष इसमें उम्र कही गई है। ठीक है, किसी भी पोस्ट के लिए जो है अनुभव ज़रूरी नहीं है, फ्रेशर इसमें अप्लाई कर सकते हैं किसी भी पोस्ट के लिए। बैंड मास्टर की जो वैकेंसी है तो इसमें आपका ट्रेनिंग होनी चाहिए, Thirty one thousand per month salary है। इसमें एज 18 से 50 वर्ष है। लाइब्रेरी, लाइब्रेरियन की एक वैकेंसी है तो bachelor degree in library science या फिर ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट से और एक साल का आपका लाइब्रेरी साइंस में डिप्लोमा या डिग्री हो। इंग्लिश और हिंदी जो है फ्लुएंटली आपको बोलनी आनी चाहिए, पढ़नी आनी चाहिए, ठीक है। तो इसमें जो है किसी भी पोस्ट के लिए अगर आप आवेदन करते हैं, English medium candidate, Hindi medium candidate कोई भी आवेदन कर सकते हैं। Thirty two thousand per month salary है इसमें। इसमें उम्र लाइब्रेरियन के लिए 21 से 35 वर्ष है। नेक्स्ट काउंसलर की वैकेंसी है, तो आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है साइकोलॉजी में या फिर आपने एमए या एमएससी किया हुआ है साइकोलॉजी में, आपके पास साथ में एक डिग्री काउंसलिंग की या क्लिनिकल साइकोलॉजी की या फिर अप्लाइड साइकोलॉजी की या फिर आपके पास इसका सर्टिफिकेट या फिर diploma in therapy of parenting from a recognised university या फिर इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूशन से हो, ठीक है। या और भी है कि एक साल का डिप्लोमा आपका गाइडेंस एंड काउंसलिंग में, तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अनुभव नहीं चाहिए, लेकिन जो भी अनुभवी कैंडिडेट रहेंगे, experienced candidate will be given preference, तो उनको जो है इसमें प्राथमिकता देंगे, उनको आगे रखेंगे। Forty two thousand per month इसमें सैलरी है। इसमें 26 से लेकर 50 वर्ष तक की उम्र कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। PGT में जो है केवल एक सब्जेक्ट में वैकेंसी है, केमिस्ट्री। तो जिन कैंडिडेट का सब्जेक्ट है केमिस्ट्री, वो बिल्कुल ध्यान दें, काफ़ी अच्छी सैलरी के साथ में आपको सारी सुविधाएं, यानी कि भोजन और आवास की सुविधा हो और सैलरी साथ में, तो ये तीनों चीज़ें ही जो है आपको चाहिए होती हैं। 21 से 40 वर्ष इसमें उम्र है। मास्टर डिग्री के साथ में बीएड ज़रूर होना चाहिए। आपका पढ़ाने का जो है हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम दोनों ही कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। आप हिंदी मीडियम से पढ़े हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आपको पढ़ाना जो है वो इंग्लिश में ही रहेगा, ठीक है। तो ये वैकेंसी है। सैनिक स्कूल गोपालगंज कहाँ है? तो ये bihar राज्य में है। किसी भी राज्य के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक जो आपको यहाँ पर भी दिख जाएगा, S S Gopalganj dot in, ठीक है। और ये ईमेल एड्रेस है। अब भेजना कैसे है एप्लीकेशन फॉर्म वो देख लेंगे कि एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन भेजना है या ऑफलाइन मोड में। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो ये एड्रेस नोट कर लें, principal Sainik school Gopal, Gopalganj, post office Sipaya Y Kuchikote, जो भी आप लिखा है आप स्पेलिंग देख लेंगे, district Gopalganj bihar 84151। तो एनवलप के ऊपर आपको ये पूरा एड्रेस लिखना है, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो आपको लिखना है, ठीक है। कैपिटल लेटर में ही लिखें। और आपको डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है, बे-, अ, बैंक ड्राफ्ट 500 रुपीज़ का बनेगा, जनरल, ओबीसी और अदर का, तो आप देख लें अगर आप इच्छुक हैं तो। एस सी एस टी चार सौ रुपये का बनेगा। तो बैंक में आपको जाना है और प्रिंसिपल सैनिक स्कूल गोपालगंज State Bank of India Sasamusa branch code district Gopalganj Bihar, इस नाम से आपका बनेगा। ठीक है, बैंक में चले जाएंगे आप, डिमांड ड्राफ्ट जो है आप कहेंगे सैनिक स्कूल गोपालगंज के नाम से बनाना है आपको, जो है ये कोड ये सब कुछ आपको वहाँ पर लिखना होगा। और अपने जितने भी डॉक्यूमेंट हैं एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में अटैच कर देंगे। बैंक ड्राफ्ट की जो रिसिप्ट है आपकी वो अटैच कर देंगे और बिल्कुल सावधानी से पूरा फिल करके भेज देना है। समय से पहले भेज देना है। लास्ट डेट जो है 22 अक्टूबर 2024 है, काफ़ी समय है, लेकिन फिर भी जो है अगर आप आवेदन करने के इच्छुक हैं तो आज से ही जो है इसमें आप काम करना स्टार्ट कर दें। ठीक है, कैसे होगा सिलेक्शन प्रोसेस, क्या रहेगा, तो इसमें लिखा हुआ है कि selection will be carried out purely on merit basis. इन्होंने जो है ऐसा नहीं लिखा है कि रिटन टेस्ट होगा या इंटरव्यू होगा, ऐसा कुछ नहीं लिखा है, बस लिखा है प्योरली ऑन मेरिट बेस, यानी कि जिनके ज़्यादा मार्क्स होंगे ग्रेजुएशन में, पोस्ट ग्रेजुएशन में, या जो बीएड मांगा है उसमें, जैसे भी। तो ये सारी सूचना आप लोगों को ईमेल या फिर फ़ोन नंबर के द्वारा दी जाएगी। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर किया जाएगा। जैसे ही आप एप्लीकेशन फॉर्म भेज देते हैं उसके बाद जो है आप देखते रहेंगे कि कोई जो है मैसेज या ईमेल वगैरह कुछ जो भी कुछ आया है। ठीक है, चलिए ये वैकेंसी थी जो कि bihar सैनिक स्कूल गोपालगंज से है। आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं, आप यहाँ पर एलिजिबल हैं। अगर आपका सब्जेक्ट है तो बिल्कुल आप समय से पहले आवेदन करें। Thank you.